Chhattisgarh की साजा विधानसभा सीट पर कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और आठ बार के विधायक ravinderachoubey को हार का सामना करना पड़ा है। खास बात यह है कि उन्हें जिस कैंडिडेट से हार मिली, उन्होंने इससे पहले कभी कोई चुनाव नहीं लड़ा था। दरअसल छत्तीसगढ़ विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने बड़ी जीत हासिल की है। नब्बे विधानसभा सीट वाली छत्तीसगढ़ में बीजेपी ने कुल चौवन सीटें हासिल की, जबकि सत्ताधारी कांग्रेस को केवल पैंतीस सीटों पर ही जीत नसीब हुई। इन चुनावों में उप मुख्यमंत्री के साथ साथ राज्य के नौ मंत्रियों को हार का सामना करना पड़ा। इन्हीं सब के बीच जिस एक सीट को लेकर काफ़ी चर्चा हो रही है वो है बेमेतरा जिले की साजा विधानसभा सीट। ravinderachoubey को बीजेपी प्रत्याशी ishwarsahu ने पाँच हज़ार दो सौ सतानवे वोटों से हरा दिया। पेशे से मजदूर ishwarsahu के बेटे की इसी साल राज्य में हुई दंगों में मौत हो गई थी। इन चुनाव में भाजपा के प्रत्याशी ishwarsahu को एक लाख एक हज़ार सात सौ उनासी वोट मिले। वहीं ravinderachoubey को छियानवे हज़ार पाँच सौ तिरानवे वोट मिले हैं। वहीं तीसरे स्थान पर निर्दलीय उम्मीदवार सुनील कुमार रहे, जिन्हें दो हज़ार आठ सौ चौहत्तर वोट मिले हैं।